तो दोस्तों, कई बार आप भी अपनी डेली लाइफ में इस तरह के sentences बोलते होंगे, जैसे कि
हम तुम्हें मारेंगे और जरूर मारेंगे।
या फिर मैं आऊँगा और ज़रूर आऊँगा, या फिर तुम जीतोगे और ज़रूर जीतोगे, या फिर तुम जाओगे और ज़रूर जाओगे। तो इस तरह के sentences को हम hindi से इंग्लिश में किस तरह से ट्रांसलेट करते हैं, तो चलिए इस वीडियो में जान लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इस तरह के sentences को बनाने वाले स्ट्रक्चर के ऊपर। अब देखिए आपको इसका स्ट्रक्चर किस तरह से बनाना है। इसमें आपको जो पहला वाला sentence है कि तुम जाओगे, वो तो आपको समझ में आ गया होगा, यानी कि फ्यूचर इंडेफिनिट में आपको बनाना है, यानी कि सब्जेक्ट, उसके बाद विल, उसके बाद वर्ब और उसके बाद आपका ऑब्जेक्ट, और उसके बाद आपको कॉमा लगाकर या फिर कॉमा, या फिर अगर आपका वाक्य खत्म है तो आपको फुल स्टॉप भी लगा देना है। ये आपके sentence पर डिपेंड करता है। उसके बाद आपको लिखना है बाद में जिसके बारे में आप बात कर रहे हैं वो, यानी कि जो वाक्य का सब्जेक्ट होगा, और उसके बाद आपको लिखना है श्योरली, और उसके बाद सबसे लास्ट में लिखना है विल. या फिर अगर आपको sentence को छोटा करके नहीं बोलना, बड़ा करके बोलना है, तो आप पूरा स्ट्रक्चर फॉलो कर सकते हैं जो कि आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट में आएगा। तो चलिए कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं, जैसे कि हम तुम्हें मारेंगे और ज़रूर मारेंगे, तो इसकी इंग्लिश होगी we will kill you, और आप जो दूसरा वाला sentence है उसको बोलोगे we surely will. तो इस तरह से आप इसे बोल सकते हैं, या फिर आप इसे ऐसे भी बोल सकते हैं we will kill you, we surely kill. तो इस तरह से भी आप इसे बोल सकते हैं। नेक्स्ट एग्जांपल देखिए, मैं आऊँगा और ज़रूर आऊँगा, तो इसकी इंग्लिश बनेगी I will come I surely will, या फिर I will come I surely come. तो इस तरह से आप इसे बोल सकते हैं। एक एग्जाम्पल और देखिए, तुम जाओगे और जरूर जाओगे, you will go you surely will, या फिर you surely go. तो इस तरह से आप अपने sentence को ट्रांसलेट कर सकते हैं। अब आपकी प्रैक्टिस के लिए मैं आपको एक sentence देता हूं, तुम देखोगे और जरूर देखोगे। तो इसको आपको ट्रांसलेट करके कमेंट बॉक्स में जवाब देना है। तो वीडियो कैसी लगी है जरूर बताइएगा। Thank you.